इंछाटचर आठ करोर दे दिये थे पांस देने वाले थे से पहले सरकार गिराधी जैवरधन कोंग्रिश की सरकार बनी तो बकाया पैसा चुका कड़ दोबारा चालू होगा शक्कर कार खाणा गुणा जिली की नारायन पूर्चेतर में इस्थापिद करना कारखाना दूबारा शुरू कराने की मांग लंबे समय से ईस्थाने किसान कर रहे हैं किसानों की बहुत शिक्षित मांग का समर्थन करते हुए पोरो मंत्री जैवर्दन सिंग की मौजूदकी में रविवार को किसान महापंचायत का आयोजिन किया गया मौके पर मौझूद हजारों किसानों से संबात करते हुए पूरों मंद्री जैवर्दन सिंग ने शक्कर कारखाने को दुबारा शुरू करने की मन्शाजिताई है और आश्वासन दिया है कि कमलना सिरकार में जो कारखाने की बहाली के लिए प्रयास शुरू किये गए थे उसे हर्गिस ठंडार नहीं पढ़ने दिया जाएगा रागोगर विधायक जैवर्दन सिंग ने किसान महापंचायत को संबोधित करते हुए दो टुक कहा कि कॉंग्रेस हमेशा ही सक्कर कारखाने को सुचारू रूप से चलाने के पक्ष में रही है गन्ना फसल खराब नहीं होती साल 2003 में पूर मुख्यमंत्री दिगविजय सिंग ने इस मंशा के साथ कारखाने के स्थापना की थी कि गन्ने के फसल मौसमी प्रकोप को बरदाश कर लेती है इसलिए प्रकर्ति काब्दा की मार जिलने वाले किसान गर्ने की खेती करें और नारायनपूर कारखाने में इसे बेच कर अच्छी लागत प्राप्त कर सकते हैं साड़े 13 करोड था बकाया लेकिन कॉंग्रेस के सत्ता से जाते ही तमाम कारणों से नारायनपूर शकर खार खाना बदहाली की ओर चला गया साल 2015-16 तक यहां किसी तरह चल रहा था तभी साड़े 13 करोड रुपे बकाया भुकतान की वज़ा से कारखाने को बंद करना पड़ा और रागोगर्ड धरनावदा भुलायाम सहीत आसपास के तमाम गावों के किसानों को भी गन्ने की खेती बंद करनी पड़ी किसानों की समस्याओं को देखते हुए उन्होंने 2018 में तयतकालीन मुख्यमंत्री कमलनाथ से शक्कर कारखाने की कुल साड़े 13 करोड रुपे की लेंदारी में से साड़े 8 करोड का बुकतान करा भी दिया था इसके बाद उन्होंने विपक्ष में रहते हुए विदान सभा के बीतर ये प्रशन उठाय था कि नारायन पुरा शक्कर के लिए 5 करोड की राजशी क्यों जारी नहीं की जा रही थी लेकिन किसान विरोधी भाजपा सरकार ने इस ओर कभी धियान नहीं दिया महापंचायत में इखटे हुए कई काउं नारायन पुरा में आयोजित इस महापंचायत में रागोगड और चांचोडा कुम्बराज तहसीलों से बड़ी संख्या में किसान इकत्रित हुए जैवर्दन सिंग ने किसानों को भरोसा दिलाया कि कॉंग्रेस उनके प्रती समव हुआ है वही बढ़ेगा लेकिन कोई ना कोई इसकी प्रक्रिया होने चाहिए को नियम होना चाहिए है तो फिर यह उसमें त्याट किया गया था कि सरकार की तरफ से सरकार की तरफ से जो 1.5 करोड की लंबिद राशी है वो भुकतान की जाएगी और जब राशी पूरी हो जाएगी उसके बार किसान को इस प्रकास से चालू करना पड़ेगा उस थीनीलावि की जाएगी और किसना की तरह से कुई ना कोई आकर इस तारखाने को वापै में साड़े आठ करोड रुपे का वुक्तान हुआ भी था आपको जानकार होगी इसके बारे में और उसके बाद सिर्फ पांच कोड रुपे रह गए थे लेकिन अफसोस की बात है कि फरवरी 2020 में मार्च 2020 में सरकार बदल गई हमाई सरकार नहीं बच पाई आज हम रिपक्ष म हैं और मैंने इसके संबंद में विधास्वाइं प्रश्मी पूछा है कि जब शर्थीक सरकार की के तेरा क्रोड रुपे मिल भुक्तान होने के बाद फैक्ट्री चालू करने की जाएगी फैक्ट्री पढ़ना चालू होगी तो जो शेष पांच कोड रुपे रह गए है और अगर आप चाहें तो जो आज के आयोजब है मैं आप सबसे प्रात्ना करता हूँ पार्टी कोई भी हो सोच कुछ भी हो हम सब मिलके मुख्य मंतरी से मिलें सैकारी मंतरी से मिलें और यह मांग करें कि जो शेष पांच कोड रुपे की राशी है वो तक्ताल उसकान किया ताकि उसके बाद जो भी प्रक्रिया है फैक्ट चालू करने के लिए वह प्लंध प्रार्म हो जाए ताकि पुनव फैक्ट चालू हो और करने का लख्वावाप एक पार इस इतमें बड़े यह मारा प्रयास होना चाहिए है उसके रावा मैं आपको आश्वासन देता हूँ हमने 15 महिने में जब सर्कार हमारी थी तो हमने 8 रोड़ का भुक्तान किया थी और अब 9 महिने रह गए हैं ये लोग भुक्तान करें तो करें और आगे पुत्रिया करें और अगर नहीं करेंगे तो मेरी जिम्मिदारी रहेगी कि 2024 में अगर सरकार हमारी बनती है प्रदेश में तो जो शेश 5 रोड़ रोपे है उसना भुक्तान भी किया जाएगा और पुनार निरामी करके फैक्ट जरूएगा